लाइफ में अगर आपके पास कवे भी चॉइस ना हो, आपको फ्रीडम न मेले, तो उस फ्रीडम को पाने के लिए किस हट तक आप जा सकते हो, या सही क्या गलत, इसमें क्या डिफरेंस होगा? इसी एक ठीम को लेकर, आज के हमारे मूवी इंसिकरिट ही आती है. स्टार्टिंग में तो सब कुछ ठीक लगता है, पर बात में स्टोरी के क्यारेक्टर्स ये डार्ट टर्न लेते हैं. एक अफे लाइफ और डेट का गेम बन जाता है. स्टार्ट करने से बहले मैं आप सब से रिक्वेस्ट करता हूँ, अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है, तो प्लीज लाइक और कमेंट जरूर कर दीजएगा. अब बिना किस देरी के, एक्पिनिशन स्टार्ट करते हैं. मुवी स्टार्ट होने पर हम देखते हैं, यह फादर अपनी छोटी बेटी को अपनी सिस्टर के बाद छोड़ जाते हैं. उसकी वाइफ की डेथ हो चुकी थी, और वो खूद अकेले अपनी बेटी को समान नहीं सकता था. सिस्टर का नाम था मैडम रिक्विन, हम इसे पूरी मूवी में मैडम बुलाएंगे. ब्रदर कहता है, मैं जल्दी आकर मेरी बेटी को लेकर जाओंगा, तब तंग इसका ख्यार रखना. अपनी सिस्टर को थोड़े से बैसे उसने दे दिये, और कहा, कि मैं और भी भी भिशता रहूंगा. यह जो चुटी लड़की थी, इसका नाम था तेरेस. मैडम को एक बेटा है, इसका नाम है कमिल. कमिल हमेशा बिमार रहता है, इनके पास एक्षा रूम नहीं था, तो मैडम तेरेस और कमिल को एक ही रूम में सुलाती है. तेरेस ना अपने फादर को बहुत मिस किया, वो हमेशा सी को देखकर अपने फादर की याद करती थी. उसे लगता था कि जल्दी आ जाएंगे, पर वो आए ही नहीं. बच्पन से लेकर बड़े होने तक, तेरेस को कमिल का खैल रखना पड़ा. वो उसके फादर कभी वापस नहीं आये. मैडम कहा करती थी, मेरे ब्रदर ने कभी भी कोई भी प्रॉमिस कम्प्लीट नहीं किया, वो तुमें लेने के लिए भी नहीं आएगा. टेरेस बड़ी हो चुकी थी, तो अपने बॉड़े उसने डिस्कवर किये. फिल्ड पर जो वर्कर काम करता था, उसे देखकर वो अपने आपको प्लीज करती थी. एक दिन जब वो घर पर आए, तो कमिल बाहर था. कमिल की दवियत खराब होती है, तो मैडम कभी भी उसे बाहर नहीं जाने दे थी. टेरेस कमिल से कहती है, कि मुझे किस करो. कमिल इस बात को सही से समझ नहीं पाता, उसे गाल पर वो किस करता है. टेरेस उसे बता रही थी, मुझे इस तरीके से किस नहीं चाहिए, तो यह वहाँ मैडम आके. मैडम टेरेस को न्यूज देती है, तुम्हारे फार्दर की डेट हो चुकी है. टेरेस के फार्दर ने कुछ पैसे छोड़े थे, इस तो अपनी फाइनाशल सिचुएशन जारा ठीक करेंगे. इसके बाद हम देखते हैं, कुछ दीन गुजर चुके है, आज कमिल बहुत ही खुश था, क्योंकि इसे पैरिस में जॉब मिल चुका है, वहाँ पर अकॉंटिंग का जॉब वो करेगा. अपनी मदर को कह रहा था, कि अब हम सब वहाँ मूँ होंगे. मैडम पहले मना करती है, पर कमिल कहता है, आप हमेशे मुझे प्रोटेक करते हो, मुझे अब इस घर का कंट्रोल लेना चाहिए. अपने बेटे को रिस्पोंसिबल देखकर मैडम को भी अच्छा लगा. मैडम का भी एक सबना था, कि उसका एक छोटा सा शॉप हो, परिस में इस शॉप वो खोलने वाले हैं. मैडम ने का, जाने से पहले हम शादी कर लेंगे. तेरेस कहती कि किस की शादी? मैडम ने कहा कि तुम्हारी और कमील की. तेरेस इस पर कुछ भी नहीं बोलती. मैडम ने का, तुम्हारी मदर का कोई भी अता पता नहीं था, तुम्हें एक इलिगल चाइल्ड हो. ये वक्त हमारा 1800 का था, तो मैडम ने का, इलिगल चाइल्ड को सही से ट्रीट नहीं किया जाता. मैडम ने टेरेस को आफर थी, तो उसे थैंक्फूल होना चाहिए. टेरेस के पास भी और कोई आप्शन नहीं था, उसे कमील से शादी करनी पड़ी. इसके बाद ये डारेक्ली पैरिस आ चुके है. इनके बाद जादा पैसे नहीं थे, तो डार्क रूम सोगया इन्हें लेने पड़ते हैं. कमील कोई अच्छा नहीं लगा, पर फिर भी उसके पास और कोई आप्शन नहीं था. यहाँ पर टेरेस को हम बास के फ्रेम में देख सकते हैं, यानि क्यों से लग रहा था, क्यों जेल में है. लुमिल अपना काम स्टार्ट करता है, और दिन बर घर के बाहर ही रहता है. टेरेस उसे पूछती है, क्या तुम अपने काम से खुश हो? कमिल कहता है, मुझे बसंद तो नहीं है, वो घुमने के लिए जो जला जाता है, वहाब और उसे बहुत अच्छा लगता है. आज आप टेरेस कमिल के साथ इंटिमेट होना जाती थी, पर कमिल कोई भी इंट्रेस नहीं दिखा था. नेकसे नहीं हम देखते है, हर चूस्टे को मैरम के है एक गैधरिंग होती है, सिट्डी को कुछ ओफिशल, उसके पहचान के लोग ये सब गेम्स खेलने के लिए आया करते है, आज यहाँ कमिल अपने एक फ्रेंड को लेकर आ, इसका नाम था लॉरेंड, लॉरेंड कमिल बच्पन का फ्रेंड है, उसका ओफिस में काम करता है, मैडम भी लॉरेंड को देखकर बहुती खुश थी, यहाँ कितना बड़ा हो चुका है, मैडम के सब फ्रेंड में एक पुलिस ओफिसर भी था, वो डेट बोडिस के बार में बात कर रहा था, लॉरेंड एक आर्टिस् हो गई, वो गहता है, एक बार मेरे फादर ने मुझे पकड़ लिया, उन्हें शौक लगा और सीडी से नीचे गिर गए थे, इसके बाद वो कभी भी घर में पेंटिंग नहीं बनाता, लॉरेंड एसा आर्टिस्ट है, जो अपने आर्ट के लिए कभी भी स्टर्गल नहीं क कमिल भी लॉरेंड के आर्ट में इंडरस्टेर था, तो कहता है, मेरी तुम पेंटिंग बनाओ, यह जो पेंटिंग बना रहे थे, तब यह टेरिस भी इनके साथ थी, कमिल नूड बेंडिंग के बारे में लॉरेंड से बूचता है, कमिल ने भी नूड बेंडिंग करने का ट्राइक किया था पर उनर्वस हो जाता था। लॉरेन कहता है कि जब भी मैं किसी मॉडल की पेंटिंग करता हो तो उसमें हिपनोटाइज हो जाता हो। उस model में और मुझ में एक desire create हो जाती है मैं एक दिन model के पास कया, उसे touch किया उसके बाद हम intimate हो गए थे कमिल कहता है कि उसने कुछ कहा नहीं लॉरेन ने का यो face से मुझे चाहती थी ये सब बाते सुनकर terrace uncomfortable होके कमिल की painting होने के बाद सब लोग इसे देखते है मैडम को ये painting बहुत ही अजीब लगी lifeless लगी पर फिर भी ये painting अच्छी थी सब लॉरेन से impress हो गए कमिल को कुछ काम था तो अब रूम में लॉरेन और terrace से दोनों अकेली थे इन दोनों में पूरे वक्त एक chemistry थी लॉरेन ने terrace से कहा कि आपने कपड़े उतारो terrace दर रही थी तो लॉरेन कहता है हमारे बास बहुत ही कम टाइम है जल्दी से intimate हो जाते है इसके बाद इनका मिलने का सिलसला स्टार्ट हो गया एग दिन जूज़दे पर कमिल ने फिर से लॉरेन को अपने घर पर बुलाया रात में जाने से पहले लॉरेन सुभाई terrace के पास आ जाता है इस बाद इन terrace के bedroom महीं थे लॉरेन को लगता है कि terrace का wedding bed है यहाँ बर intimate होना गलत होगा terrace कहती कि इससे कुछ भी फरक नहीं पड़ता लॉरेन सप्राइस था जब first time वो terrace से मिला था तो बहुत ही डरी हुई थी और उसमें इतना confidence आया कैसे रात में जब यह game खेल रहे थे तो terrace की moves अच्छी थी टेबल बर का एक आदमी कहता है जो लोग शान्द होते हैं कम बोलते हैं उन्हीं से हमें डर कर रहना चाहिए पता नहीं कि उनके mind में क्या चल रहा है मैडम जब नीचे store समाल दी थी तो हमेशा terrace बहान बनाती थी उसका सर दुकरा है वो जब bedroom में आती तो लॉरेन आल्रेड़ी वह होता ये intimate हो जाते हैं ये इसी तरीके से अपना affair continue करते है terrace लॉरेन से कहती है तुमने मुझे बहुत लेट ढूंडा लॉरेन कहता है कि ऐसा नहीं है सब कुछ टाइम में है terrace उसे कहती है फ्लीज मुझे इस सबसे बचा लो एक करा terrace terrace अपने बेर से उठकर खिटकी में देख रही थी कमिल जग गया तो उसे पुछता है कि क्या कर रही हो terrace कहती है कि मैं रिवर का आवाज सुनने की कोशिश कर रही हो बचपन से उसके फादर वापस आएंगे इसलिए सी का आवाज वो सुनती रहती थी आज भी जब वो रिवर का आवाज सुन रही है तो अपना freedom वो चारती है एक दिन लॉरेंट और terrace एक साथ थे टेरेंट उसे कहती है फर्स टाइम में जब तुम से मिली थी तो मैंने तुम्हें hate किया था लॉरेंट पुछता है क्या तुम अब भी मुझसे hate करते हो टेरेंट ने कहा कि हाँ क्योंकि मुझे पता है कि तुम मझे छोड़ कर चले जाओगे लॉरेंट कहता है कि ऐसा कभी भी भी नहीं होगा आज कल कमिल जड़ा परिशान था टेरेंट कुछ खोई-खोई से लगती है वो लॉरेंट से इस बात के बारे में बात करता है वो कहता है कि कमिल मुझसे दूर जा रही है जब वो अपनी विलेज में रहा करते थे तो सब कुछ ठीक था लॉरेंट कहता है सिर्फ तुम उससे प्यार करो सब कुछ नॉर्मल हो जाएगा रात में फिर टेरेस कमिल के साथ इंटिमेट हुआ टेरेस इसे सैटिस्वाइड नहीं थी और भी कुछ दिन चले गए पर कमिल को अभी भी रखता है कि टेरेस उसे दो जा रही है उसने डिसाइड किया अब वो फिर से अपने विलेज में चला जाएगा ये बात उसने टेरेस से गई तो टेरेस बहुत ही डिस्टव हो गई वो कहती है अब हमारी पुरी लाइफ याँ है तुमने मुझसे इस बारे में डिसकस भी नहीं किया कमिल कहता है घर के सारे डिसीजन में लेता हो मुझे तुमें पुछने की जरूरत नहीं एक राज जब टेरेस और लॉरेन मिले तो टेरेस उसे सब कुछ बताती है इन दोनों ने मिलकर प्लान बनाया कमील को मार डालेंगे लॉरेन कहता है कि एक एकसिडन की तरह लगेगा कोई भी वरी मत करो टेरेस जा रही थे तो उसे बुछता है क्या तुम मेरी हो टेरेस कहती कि हाँ उसने भी यही चीज़ उसे बुछी लॉरेन भी इसके लिए हाँ कहता है अगली देने तीनों मिलकर एक पार्क में आये टेरेस कहती है कि मुझे आसवास पाने की आवाज आ रही है वो बोटिंग करना चाहती थी पर कमिल बहुत ही जादा ठक चुका था वो यही बर लेट कर सो जाता है लॉरेन भी इनके पास बैठा यही पार्क में वो टेरेस को टच करने लग गया अजानक से इनके जान बैजान के लोग यह आ गए पर उन्होंने कुछ भी देखा नहीं था उन्हें भी बोटिंग करनी थी तो आगे चले गए थोड़ी दर में कमिल के उठने के बाग यह सारे बोटिंग के ले जाते है टेरेस बोट में आ नहीं रही थी वो अपने ब्लैन को सेकंड गेस कर रही है वो कमिल को मारना नहीं चारती लॉरेन कहता है मैं तुमसे प्यार करता हूँ इसके बाद टेरेस भी उसके साथ चली गए हम डारेकली देखते हैं कि लॉरेन टेरेस को स्विम करता हुआ किनारे तक लेकर आया था इन्होंने प्रिटेंड किया इनकी बोट डूप गए इसमें कमिल की डेथ हो गए ये दोनों मिलकर रोने का प्रिटेंड करते हैं इनके पहचान के सब लोग आसपासी थे तो उन्हें घर लेकर आये रात बस सब लोग कमिल की बोड़ी ढूंड रहे थे फाइनली बोड़ी मिली तो लॉरेंड को पहचानने के लिए कहा जाता है उसे बोड़ी देखकर उल्टी आ गए इसके बाद व्यूनरल हुआ और कुछ दिन बीट गए एक दिन टेरेस और लॉरेंड ये इंटिमेट हो जाते है मैडम बहुत ही ज़ादा दुख में थी वो टेरेस से कहती है ऐसा होना नहीं चाहिए था तुमने हमेशा उसका ख्याल रगा है तुम इसे मरने कैसे दे सकती थी उसकी डेथ हो गए और तुम बज़ गए ये कैसे पॉसिबल है मैडम की एक फ्रेंड उसे समालती है कहती कि इसमें किसी का भी फॉल्ट नहीं है अब कमील की डेथ को एट मांस हो गए थे और मैडम अब भी कम में थी अपने फ्रेंड के साथ मिलकर फिर से चूज़ दे नाइडिय स्टार्ट करते है मैडम ने कहा किसी को डूबने में कितना टाइम लगता है वहाँ सब लोग उसे समझाने की कोशिश करते है यो इस बात को उसे जाने देना चाहिए इसके पीछे कोई भी रीजन नहीं होता मैडम जड़ा गुसा होगे तो सब लोग यहां से चले जाते है लॉरेन ने मैडम को सहरा दिया कहा यो लोग आपके लिए केर करते है कमील के जाने के बाद लॉरेन इनकी फैमिली का एक बहुत ही बड़ा पार्ट बन चुका था इतना सारा टाइम हो चुका इसी की जान लेने के बाद वो डिस्टब हो चुके थे अब यही चीज़ टेरेस एक्स्पिरियंस कर रही है हर बार उससे कमील की याद आती रहती है वो आज कल खुश नहीं रह सकती एक दिन लॉरेन टेरेस से मिलने के लिए आया इसके साथ इंटिमेट होना जाता था टेरेस कहती है कि अब भी मुझे कमील के डरावने सबने आ रही है यही चीज़ लॉरेन भी अपने खुद के लिए एक्स्पिरियंस करता है वो भी बहुत ही डिस्टब हो चुका है टेरेस कहती है कि हम यहाँ से भाग चलते है लॉरेन कहता है यहाँ पर तुम्हारी पुरी लाइफ है तुम्हारा शॉप है हम इसे ऐसे नहीं चोड़ सकते टेरेस ने कहा यह शॉप मेरा नहीं है यह पूरे मैडम के ही नाम पर है ये सुनकर लॉरेन के एक्सप्रेशन चेंज हो गए थे टेरेस को शक जाता है ये शायद लॉरेन उसके पैसों के लिए उसके साथ है लॉरेन टेरेस से कहता है इस सब लोग के सामने तुम नाटक करो ये टेरेस के तुमें बहुत याद आती है मैडम के फ्रेंज ने नोटिस किया एक दिन जब मिले तो सब मिलकर मैडम को समझाते है कि टेरेस के अब शादी कर देनी चाहिए वो बहुत ही दुखी है मैडम कहती कि किस के साथ वो शादी करेगी वो कहते है कि लॉरेन के साथ किसी stranger के साथ शादी करने से अच्छा वा Camille के friends ही शादी करे ये सारी इस बात को मान गए Teris और Lauren ये अलग room में थे Teris कहती है तुम किसी और के साथ है वे उसका send तुम पर smell कर सकती हूँ Lauren कहता है कि एक थी पर मैंने उसके साथ break up कर लिया है मैं नीन में ही तुम्हारा ही नाम लेता रहता हूँ सब लोग इनके पास है और कहा ये तुम दोनों को शादी करनी चाहिए ये दोनों भी मान जाते है इन दोनों की शादी के बाद मैडम ने अपनी will change की है मैडम की date के बाद उसके सारे पेसे टेरेस और लॉरेन को मिलेंगे वेडिंग नाइट पर लॉरेन कहता है कि आज वही रात है जिसका हम बहुत दिनों से वेट कर रहे थे टेरेस लॉरेन से बुछती है कमील की date कैसी हुई थी क्या उसने struggle किया था लॉरेन कहता है कि तुम भी वहाँ थी क्या तुमने देखा नहीं टेरेस ने कहा मैंने मेरी आग बन कर ली थी लॉरेन कहता है मैं शान्दी से उसे पानी में डाल दिया था टेरेस उस पर चीड गई कहती है कमील ने बहुत struggle किया था तुमने उसे नहीं मारना चाहिए था लॉरेन कहता है तुम भी तुवही जाती थी कमील को मारने के बाद इन दोनों की लाइफ हेल बन चुकी है इसके बाद कुछ टाइम गुजर गया तेरेस लॉरेन और मैडम एक दिन पाक में गए हुए थे मैडम कभी भी शौक से उबरी नहीं आज कल वो बहुत सारी स्टोरिस बताती है अब भी वो बताना स्टार्ट करती है तो लॉरेन इससे पक चुका था इस बाद स्टोरी बताते हुए मैडम को कमील दिखा इस शौक की वज़े से उसे अटेक आया इसके बाद वो पैरलाइस हो चुकी थी और कुछ भी बात नहीं कर सकती थी अब इन दोनों को मिलकर इसका खैल रखना पड़ता है एक दिन लॉरेन जब मैडम को उठा कर लेकर जा रहा था तो उसे आइडिया आई कि वो उपर से उसे फेक देका पर टेरेस ने उसे कहा पैसों के लिए तुम्हें हम दोनों की सीनेचर लगेगी यानि कि टेरेस मैडम को बचा लेती है इनकी मैरेज में भी आप प्रॉल्लम चल रहे थे लॉरेन को टेरेस का बना हुआ खाना अच्छा नहीं लगता आजकल लॉरेन भी हमेशा ड्रिंक करता रहता है एक दिन मैडम के सामने इन दोनों की फाइट हो गई टेरेस लॉरेन कोई कमेल को मारने का दोशी मानती है लॉरेन जोर से जिला कर टेरेस से गहता है हम दोनों ने मिलकर उसे मारा यह सब बात मैडम ने सुनी और वो बहुत ज़्यादा रिस्टर्व हो गई थी वो सब सुनने के बाद बहुत रोती है एक दिन चुज़डेवर मैडम से मिलने के लिए उसके सब फ्रेंड्स आयर हुए थे वो टेवल पर अपने हाथ से कुस लेगने की कोशिश कर रही थी वो बहुत ड्राय करती है उसने टेरेस और लॉरेन का नाम लिखा वो आगे लिख पाती कि इन दोनों ने मिलकर कमिल को मार डाला पर वो बहुत ही इसोस्टेट हो चुकी थी उसके फ्रेंड्स को भी ये बात समझ बने आई एक दिन मैडम शॉप में थी तो उससे पैन और इंग दिखी वो इसे लिखने की कोशिश करती है पर उसकी इंग नीचे गिर गई थोड़ी दर में जब टेरेस मैडम के पास आई तो मैडम अपनी स्टीक से टेरेस को मारना जाती थी टेरेस कह दी कि ट्राय करो मार डालो तुमने ही मेरी जिंदगी बरबात की है तुमारी बज़े से मुझे जबरदर्सी कमिल के साथ शादी करनी पड़ी टेरेस आजकल बहुत ही डिस्टरब थी तो बार में जाकर ड्रिंग भी करने लग जाती है वो लॉरेन के साथ आजकल इंटिमेट नहीं होना चाहती अगले दिन जाकर लॉरेन ने पॉईजन बाई कर गर लाया वो मैडम और टेरेसा इन दोनों को मार डालने वाला था लास सेन में हमने देखा ये मैडम की इंग नीचे गिर गई थी अगले दिन जब उसकी फ्रेंड उसे मिलने के लिए आई तो मैडम ने फ्लोर उपर लिखा हुआ है ये टेरेस और लॉरेन ने मिलकर कमील को मार डाला ये देखकर उसकी फ्रेंड भाग जाती है वो हेल्प मागने के लिए वहाँ से भाग गए टेरिस और लॉरेन ने जब देखा तो मैडम को मारने के लिए उसे नदी के पास लेकर आए ये प्रिटेंड करने वाले थे नदी के पास ये पिकनिक के लिए आए और मैडम की डेथ हो गए इनकी पास की वाइन में लॉरेन ने पॉईजन मिला दिया तेरेस के हाथ में भी चाको था इन दोनों ने एक दूसरे का प्लान नोटिस किया ये डिसाइड करते है कि मिलकर सुसाइड कर लेंगे वाजन से डेथ होना ये ज़रा इजी है दोनों ने मिलकर सुसाइड कर ली मैडम को ढूंडते होई उसके फ्रेंड्स आके उन्होंने उसे बचा लिया इसी तरीके से इस मूवी के एक ट्रैजिक एंडिंग हो जाती है टेरेस और लॉरेन ने एक साथ रहने के लिए कमेर की जान ले ली मर्डर की गिल्ड ये खुद सहर नहीं कर पाए इनका जीना हराम हो गया था किसे को मार कर ये अच्छी लाइफ जी नहीं सकते यही आज का वीडियो हम खतम करते है अगर आपको वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज इसे लाइक कर दीजे बहुत सारे मूवीज लेकर आत रहत हो तो प्लीज चानल को सब्स्राइब कर दीजेगा बेल नोट विशाने को नाने मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक रिमोव के साथ तब दिखले थैंक्यू